साईयो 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 आप तो एक हे लड्डू खाता है ना और वो तो आप ले चुके क्या में असारे लड्डू ले जाकर अपने दोस्तों में बाठकर उनके साथ खा सकता हूँ ले जाओ शुक्रिया साईयो साईयो आज सुपह तक में एक अलगी व्यक्ति था मैं लोगों से मिलता नहीं था उनसे बात भी नहीं करता था घर के बार कदम नहीं रखता था यहां तक कि मैंने आपका चिम्टा भी चुराया था लेकिन साईय आज आपसे बात करने के बाद मैं लोगों से मिला भी उनसे मैंने बात भी किये और उनसे मैंने काम भी मांगा और साही मुझे काम भी मिल गया साही ये सब आपकी कृपा से हुआ है मैंने तो सिर्फ मार्ग दर्शन किया है सहदिय उस राह पर चले तो तुम खुद हो और मन्जिल अभी भी तूर है मन्जिल तक का सफर तुम्हें अकेले ही तै करना होगा मेरी बात याद है न तुम्हारा मन जब भी चोरी करने के लिए मचलने लगे तो उस इंसान के बारे में सोचना उसे याद करना जिसका प्यार तुम्हें तुम्हारी इस पुरी आदत से लड़ने की शक्ती देता हो मैं जानता हूँ यह आसान नहीं होगा तुम्हारे लिए हो सकता है तुम कई बार खुद को ना रोक पाओ लेकिन एहसास होते ही अपनी गल्दी को सुधारने का प्रयास करना छुपाना मत क्यूंकि शैतान हम सब के अंदर मौजूद होता है अगर हम उसे प्रोचसाहित करेंगे तो पराजित नहीं कर सकते उससे लड़ने का उससे खत्म करने का केवल एक ही रास्ता है कि हम उसका सामना करें और अपनी गल्दियों को छुपाकर तुम वही गल्दी बार बार करते रहोगे जो पिछले कई सालों से करते आये हो साही आप जैसा कह रहे हो मैं वैसा ही करूँगा मैं आप से वादा करता हूँ राम जी बहला करें अन्ता पंता जी सरकार सवारी आयें के नहीं आती होगी सरकार सूपरबाद सरकार अलियोम कोई तो है जो समय का मुल्य जानता है मुनेम ये है क्या नाम बताया था सहदेव सहदेव है ये तुम्हारी सायता के लिए मैंने इसे काम पे रखा है काम के सिलसिले से श्रिडी से बाहर जा रहा हूँ शाम को लोटोंगा तब तक तुम इसे सिखाओगे इसे क्या करना है तुम इसके प्रभारी हो प्रभारी तुम ये सुनिश्चित करोगे कि ये काम ठीक से कर रहा है या नहीं जान रहे हैं तुम भी नए हो ये भी नया है अगर कोई भूड कोई चूख हो गई तो जैसे पहले वाले मुनिम को काम से निकाल दिया था वैसे तुम्हें भी निकाल दूँगा अरियोम सरकार बग्या आगई हड़ा चारा मतलब एक तरफ कुआ दूसरे तरफ खाई दोनों सूरत में सजा मुझे ही मिलेगी मुनिम जी मुझे गाम क्या करना होगा बताता हो जी देखो तुम्हें इन सभी वई खातों को बनाय रखना है हिसाब लिख जाने के बाद उससे फिर से दोबारा जाच करनी होगी कहीं कोई गलती न रह जाये सरकार ने जवाब देही मेरी तै की है इसल जैसा मैं कहूं वैसा ही करना जी रोज समय पे आना काम चोरी नहीं चलेगी सुनिश्चित करना कि कोई काम लंबित ना रहे अधूरा ना रहे जी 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 नहीं काम करो सभी खातों की जाच करके देखो कि कहीं भूल चुक तो नहीं हुई है और हाँ यह काम सारा शाम तक हो जाना चाहिए मुलीम जी इतने सारे बही खाते है शाम तक क्यों आलस आ रहा है कछ्वे की गतिसी काम खरोगे तो सरकार से कहकर किसी और को रखवाल लूँगा नहीं नहीं मैं करूँगा करोगे ना जी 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 तो फिर शुरू हो जा जी सरकार शाम को आएंगे तो क्यों ना मैं भी थोड़ा आराम कर लूँ इतने दिनों से अकेले काम करते करते ठक गया हूँ सुनो मैं जरा जरूरी काम से बाहर जा रहा हूँ तो मन लगा के काम करना ठीक है जी बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद तो हमें कहना चाहिए काकी जो आपने इस गाव में रहने का फैसला लिया और इतना सुन्दर काम तो हमने पहले कभी देखा ही ने आपके हातों में सच में बहुत जादू है पुछ और रहेगा तो हम जरूर बता देंगे जरूर तो हम चले काकी आप हमें भी सिखाएगे ना आप इतना अच्छा जरी वाला काम कैसी करती है जरूर सिखाऊँगी तुम दोनों ने मेरी लिए इतना कुछ किया है मैं जरूर सिखाऊँगी आई बल्राम लक्षमी कान आई आई हमें माफ कर दीजी हमने आपके साद बहुत बुरा सुलुक किया हमारी बुद्धी ब्रहश्ण हो गई थी हमें तो नरक में भी जगह नहीं मिलेगी आई अपने पाप का प्रैश्चित करना चाते है जब से आप गई हैं हम सुकून से सो नहीं सके चैन से खा नहीं सके आपके साद कितना गलत किया बस यही दुख सताते रहता हर समय आई आपको पता भी है आपकी करने के वज़े से काकी को कितना दुख सहना पड़ा कितनी तकलीफे उठानी पड़ी मुझे पता है काकी मुझे किस हाल में मिली थी हम जानते हैं हमने जो किया कोई भी बेटा अपने मां के साथ नहीं कर सकता हमसे बहुत बड़ी बूल हो गई इसलिए हम आई को अपने साथ ले जाने के लिए हैं हाई हमारे साथ चलिए आई मरे साथ चलिए हाई भगवान के लिए हमारे साथ लौट चलिए बच्पन में भी तो हम गलतिया करते थे और आप हमेशा माफ कर देती थी हमें बस एक आखरी बार हमें माफ कर दीजिए साई काकी ऐसे कैसे अपने बेटों को माफ कर सकती है उनके बेटों ने तब छोड़ा था जिब वो देख नी सकती थी माघुती ही ऐसी है हमेशा माफ कर देने वाली दया और ममता का सरवोच उदारण बच्चे चाहें सेकणों हल्दियां कर ले लेकिन माँ के पास उन्हें माफ कर देने के उन पर अपनी ममता लुटाने के लाखों कारण होते हैं यह साही है इन्होंने ही मुझे ठीक किया है हम आपका यह आइसान हमेशा याद रखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद साही आपने हमारे आई के आखें लोटा कर हम पर बहुत उपकार किया है साही, साही मैंने फैसला किया है कि अपने बेटों के साथ रहता वापस जाओं भी माजी आपने अच्छे से सोच लिया है ना जी साही मेरे बेटों को अपनी गलती का ऐसास है और पश्तावा भी है और सच काउनला साही तो मैं यहाँ बहुत खुश्ती लेकिन फिर भी अपने परवार के बारे में सोचती रहती थी उन्हीं को याद करती रहती थी स्ँ ए Baptist मैं सरे दुफ्ती ने स्वे लग भी रहूं किसी भी हाल में रहो अपको कभी नहीं भूल पाऊंगी आपने मेरे लिए जो कुछ भी किया है, उसका शुक्रिया मैं कहसे अदा करोंगी, मैं नहीं जानती, और इन बच्चों ने भी मुझे जो प्यार दिया है, उसे मैं कभी नहीं बूलूगी, अब मुझे जाना होगा साइं, मुझे इसाज़त दीजे, जानती हो साइं, अब माची, क्या आप मदद के लिए, सच में मेरी शुक्र गुजार है, इसमें कोई दोमत नहीं, साइं, आप तो मेरे लिए गुरू तो अगर मैं आप से कुछ मांगू, तो क्या आप देंगी? जरूर साइं, तो ठीक है, मैं चाहता हूँ कि आज से जरी का काम, आप हमीशा के लिए छोड़ दें, लेकिन साइं, काम करने के लिए आपने ही मेरा होसला बढ़ाया था, और अब मैं ही मना कर रहा हूँ, आपने मुझे गुरू काहा है ना, तो गुरू समझ कर, गुरू दक्षणा में ही ये बच्चन दे दीजिये मुझे, जरी का काम मुझे बहुत पसंद है, लेकिन आप से बढ़ कर कुछ भी नहीं, और वैसे भी, मैं अपने बेटों के साथ जा रहे हूँ, वो तो मेरा ख्याल रखेंगे ही, चलते हूं साइं, राखंजी बलागरी, कि रहने की धे, प्याल रंबलाल रखेंगे ही, झाल झाल कि रुक जाओ सेदेव यह क्या कर रहे हो तुमारी चोरी की लग छूड़ जाए इसलिए तो काम करने आये हो तुम्हें अपने काम पर धान कंदरित करने की जरूरत है सेदेव अरे सेदेव ले लो वैसे भी एक सामान उठने से क्या फरक पड़ता है आदद तो जाते जाते ज तुम्हारा मन जब ही चोरी करने के लिए मचल्ले लगे तो उस इंसान के बारे में सोचना उसे याद करना जिसका प्यार तुम्हें तुम्हारी इस बुरी आदत से लड़ने की शक्ति देता हो ताही अब मेरा भाई भी औरों की तरह काम करेगा मेरे लिए यही बहुत है जीजा जी अब बाबा अब बाबा सब के बारे में सोच लिया फिर भी मैं अपने आपको लोग नहीं पा रहा हूं वो इसलिए क्योंकि तुम्हें इस सामान की जरूरत है और तुम तो जानते हो ना अगर तुम्हें कोई चीज चाहिए और वो जब तक तुम्हें नहीं मिल जाती तुम्हारा ध्यान किसी भी काम में लगता ही नहीं और अगर यह नहीं उठाया ना तुमने तु यह भाई खाते काम भी तुम्हें कर पाऊगे और यह काम भी तुम्हारे हाथ से जाएगा इसलिए ले लो और लेने के बाद तुम शान्त भी हो जाओगे और इसके बाद तुम अपना गाम भी पूरा कर पाओगे और अपनी नोकरी भी बचा पाओगे सोचो मत ले लो अरे ले लो हाँ ले लो कर दो सेदेव तुम्हारी अच्छाई पर मुझे पूरा भरोसा है जिने में चाहता हूँ, उन सब को याद की हमने अब और किसे याद करूँ, कौन है ऐसा? युझे लुझे विए इसमीन जिने लुझे एचे लुझे आए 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 युझे आए तुम्हारी आए आए साई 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 कान जान पाया ओ साई हो साई ओ साई वो साई शुकरीया साई पेशक है वह हुख आप है वह जिसने मुझे पर विश्वास की जिसने मैं ममदग की पबड़ आचाब कुछ काम गुआ कि नहीं हे भगवान आता ही नुक्सान भी कर दिया और उपस से हज भी रहा अभी तक पहले ही भाई पर लटके हो पहली नहीं आखरी मतलब यह सारे गे सारे भाई खाते जी ऐसे मुनिम जी आप एक बार देख लीजिए और कोई काम हो तो मुझे बता देना तब तक मैं वो साफ कर देता हूं ने ने तुम जा सकते हो मुनिम जी वैसे आपसे एक बात पूछनी दी पूछो वो हमारे मालिक का नाम क्या है सरगर का नाम जी तुम ने उनका नाम भी नहीं पता कुलकरनी सरकार वो इस गाओं के मुख्या भी है जी थन्यवाद ताइ मैं गाम से वापसाओ झालिए झाल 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 झाल